अलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आज अपन चाप्टर नमर फर्स का थर्ड MCQ वीडियो करने वाल हैं देखिए अपन फर्स चाप्टर के अलरेडी दो MCQ वीडियो कर चुके हैं अगर आपने नहीं देखे तो प्लीज उनको जरूर देख लिजेगा मैं आई बटन में उसका लिंक देदूंगी और अगर आप पढ़ाई स्टार्ट कर चुके हैं अपने स्टार्टर 6 की क्लास 11 की तो बहुत अच्छा है यह आपका रिवीजन का काम करेगा इनकेस अगर आपने पढ़ाई स्टार्ट नहीं भी करिए तो यह आपको एक ट्रेलर देदेगा कि आपका चाप्टर नमर 1 में किस तरह के कोश्चन्स और क्या टॉपिक्स होईगे विए कि आपको पता है आपका चाप्टर नमर 1 टर्म 1 में 4 मार्क्स का आने वाला है दूसरी बात फ्रेंड्स आपको प्लेलिस्ट में से चाप्टर नमर 1 को पूरा अच्छे से गुरू करना होगा चाप मेरे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट को विजट करें या किसी और यूट्यूबर के करें विए कि देखिए आप पूरे चाप्टर को पढ़ेंगे तब भी आप उन कह सकते कि आपको पूरे अच्छे से अपनके सेव हो जुके यहां पर आपको कुछ लेमिटेट इंपॉर्टेंट को सकते हो पूरा चैप्टर करने के बाद आपके चाप नमर बहुत अच्छे से सेव हो जाएंगे जो बहुत सिंपल लाइंग्डिश में आपको पेलेस में लाइवलिख पैसा कमाते हैं यहां पर क्या पूछ रहा है उससी हमसी और statistics में, economics में means का मतलब होता है resources का, यह बोल रहा है economic activity कई सारे resources से related है, किसी भी resources से related नहीं है, scarce means मतलब कि कम resources से related है या फिर none of these, economic activity वो activity होती है, जो किस से related होती है, scarce means की वज़े से, तो scarce means इसका answer आ गया, second question आता है, who consumes, यह ध्यान से समझना, इस question के अंदर मैं आपको दो questions बताऊंगी, who consumes goods and services for satisfaction of his wants, वो कौन है, जो goods and services को consume करता है, use करता है, अपनी wants को satisfy करने के लिए, options देखिए, producer है वो बंदा, consumer है, distributor है, या फिर ANC, producer और distributor दोनो है, देखिए, producer कौन होता है, जो goods and services को produce करता है, distributor कौन होता है, जो goods and services को बाटता है, distribute करता है, consumer कौन होता है, जो goods and services को consume करता है, use करता है, अपनी wants को satisfy करने के लिए, तो इसका अपना answer आ गया B, अब समझने वाली बात क्या है, देखिए, consumer क्योन होता है, जो goods and services को consume करता है, want को satisfy करने के लिए और producer कौन होता है जो गुड्स और सर्विसेस को प्रडियूस करता है अभी अपने कंजूमर कंजूम करता है प्रडियूसर प्रडियूस करता है अपनी income generate करने के लिए थर्ड कोशन आ जाता है यह depth question है ध्यान दीजेगा measurement of central tendency comes under क्योंकि actually यह questions मैं नहीं वरका है measurement of central tendencies comes under measurement of central tendency मतलब mean median mode यह किस के अंडर में आती है inferential statistics के अंदर आती है nature of statistics में आती है descriptive statistics में आती है यह none of these देखिए inferential statistics और descriptive statistics का question मैं suggest पहले वाली वीडियो में बता चुकी हूँ और उसको समझा भी दिया मैंने short में टेटेल के लिए प्रेलेश विजिट कर लीजेगा measurement of central tendencies descriptive statistics के अंदर आती है इसका अपना अंसर आ गया c fourth question देखिए statistics studies यह बोल रहा है statistics किसकी study करता है quantitative facts की मतलब की numerical facts की qualitative facts की quality क्या होती है से बोलते हैं ना कि यह बंदा मुझसे ज्यादा intelligent है या यसे कहते हैं कि यह बंदा मुझसे ज्यादा honest है तो एक तरीके से बेसिकली जो quality depict करता है that is called quantitative facts बोथ A and B quantitative facts and qualitative facts दोनों या फिर ननों थीज देखिए statistics एक ही बात की study करता है है वह है quantitative facts numerical data की statistics study करता है quality के बारे में statistics कभी नहीं बताता है कि यह बंदा ज्यादा honest आप से यह कभी नहीं बताता है तो इसका अपना अंसर आ गया qualitative facts right fifth question आ जाता है part of income which is not consumed is called आपके पास suppose आप एक लाग रुबे महीना कमाने लगए ठीक है आपकी जॉब लगए या आपने अपना start-up कर लिया एक लाग रुबे महीना आप कमाने लगए अब उस एक लाग को बुरा spend तो नहीं करोगे ना एक लाग आपने कमाया तो suppose आपने 80,000 ही पर मंद खर्च करने लगे 20,000 रुपे जो आपके बचे उसको आप क्या काओगे उसको आप investment काओगे उसको आप production काओगे उसको आप saving काओगे या ना नौगी जो आपने पैसा बचा है वो आपने save किया तो उसको आपन क्या कहींगे saving देगे friends ऐसे ही simple question आएंगे क्य मुझे जरूर बता दीजिगा क्योंकि मैं ही नहीं कोई भी यूटूबर आज कोई भी content create करता है जिस pattern को content create करता है उसको पता कैसे चलेगा कि उसको audience को क्या अच्छा लग रहा है simple सही की तरीके पता करने का audience response करती है like button प्रेस करती और comment करके बताती है कि हमें इस तरह का ही content चाहिए तो प्लीज यह जरूर कर लीजेगा जिससे मेरे को पता चल चाहिए क्या अच्छा लग रहा है और नहीं लग रहा तो मुझे क्या improve करना और अच्छा लग रहा है तो क् और direct satisfaction of wants अपने देखा था कि जो बंदा goods and services को consume करता है उस बंदे को अपन कहते है consumer जो goods and services को produce करता है उसको अपन कहते है producer यह यहां पर पूछ रहा है process के बारे में जिस process से goods and services को अपन use करते है उसकी utility value को use करते है अपनी wants को satisfy करने के लिए उसे क्या कहते है bonds को satisfy करने के लिए जो use करता है उसे use करने वाले को consumer कहते है और प्रोसेस को अपन कहते है consumption तो इसका अपना आशर आगया है बी अच्छाव यह सोच रहूंगे ID के क्या है ID के is I don't know simple just for fun purpose I have just placed it here 7th question देखिए which one is the importance of statistics इन वे से कौन सी statistics के importance है prone to use misuse देखिए misuse है कोई चीज़ को अपन misuse कर सकते है वो तो उसकी weakness होगी तो यह importance तो है नहीं can used by experts status statistics experts ही use कर सकते है यह भी एक limitation होगी थर्ड आ जाता है policy formation और fourth आ जाता है homogeneity of data देखिए statistics को कोई भी data को conclude करने के लिए compare करने के लिए homogeneity होना बहुत जरूरी है तो यह भी इसकी एक weakness हो गई last one बसता है policy formation statistics को statistics की importance है कि statistics की help से formation policy को form किया जाता है और form कौन करते है जैसे जो अपने finance minister है न वो क्या से करते है वो statistics के data को देखके taxes बढ़ाने है taxes कम करने है यह decide करते हैं तो इसका अपना answer क्या आगया C next question आ जाता है 8 question यह ध्यान से समझना expenditure by producer on purchase of assets to generate income उसको क्या कहते है अभी consumer का अपने खर्चा देखा था अब यह देख बोल रहा है कि producer जो खर्चा करता है उन मशीनों को खरीद नेकले जिससे की वह पैसा generate करता है उस खर्च को अपन क्या कहते है production distribution saving investment अज आपने कोई भी चीज़ खरीदी simple सी बात है कोई भी plant खरीदा कोई भी machine खरीदी है कोई भी पैसा खर्च किया पर वो पैसा खर्च इस लेकिए जिससे आप उस पैसे को यूज़ करके उस चीज़ को खरीद के और ज़्यादा पैसा कमा सके तो उसको अपन investment कहेंग क्योंकि जैसे आपको कॉमेंट आगा उसके बाद ही में शूट स्टार्ट कर पाऊंगी मेरे 12 की वीडियो चलते रहेंगे लास्ट कोशन आजाता है तेंदुलकर है तो यह क्या वह स्टार्टिक्स है या नहीं है अभी अपना जस्ट देखा था नुमेरिकल डेटा को स्टे चनाने की possibility बहुत हाई होती है जरूर से ध्यान रखना कि सारे डेटा स्टार्टिक्स नहीं होते हैं पर सारे स्टार्टिक्स डेटा होते हैं